हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो welcome है आपका अपने चैनल में। तो इस टाइम पे धूप आई थी, मौसम जैसा आपको दिख रहा है खिला खिला है। तो मैंने कहा चलो कपड़े डाल देती हूँ छत के ऊपर। बच्चों को नहलाया था, सारे कपड़े, सारा काम हो गया था इस टाइम के लिए। तो कपड़े डालने आ गई थी छत के ऊपर। और मतलब शाम का ही टाइम है, मतलब ये है बारह बजे के बाद का ही टाइम है। कपड़े तो मैंने धुल दिए थे, बट वही है मौसम जैसा आजकल चल ही रहा है। तो बस यहाँ पे, और मशीन वगैरह तो है नहीं यहाँ पे, तो यहाँ पे बस ऐसे ही कपड़े सुखाने की दिक्कत हो रही है। धुलने के तो कोई बात नहीं, धुलना तो हाथ से सही रहता है, बट ये है कि सुखाने की दिक्कत हो रही है। तो बच्चे बच्चों की क्लास हो गई थी, जैसे बच्चों की ऑनलाइन क्लास चल रही है, तो बस कपड़े डाल के फिर हम मैंने कहा चलो अब खाना खाते हैं। तो यहाँ पे खाना ला रही हूँ, यहाँ पे मेरा बेटा मेरी वीडियो बना रहा है, तो खाना खा रहे हैं। खाना खाना स्टार्ट करते हैं। और ये हमारा डाइनिंग रूम है, डाइनिंग टेबल तो है नहीं, बट नीचे बैठ के हम डाइनिंग रूम में ही खाना खाते हैं। तो बस यहाँ पे खाना खाएंगे। और ये बच्चे तो देख ही रहे हो आप, फ़ोन पे बैठे हैं जैसा ही है। मैं इतना मना करती हूँ फिर भी आजकल के बच्चे तो आपको पता ही है। और मैंने फ़ोन ना नीचे पे रखा है और कितना अच्छा एंगल बन रहा है ना। तो और अभी हमारे घर भी ऐसा अधूरा है, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, वाइट वाइट हो रहा है ना, तो अच्छा लग रहा है, क्योंकि वो मार्बल भी वाइट है और अभी पुट्टी हुई है तो पुट्टी तो वाइट रहती है। तो बस यहाँ पे खाना खाएंगे। और बच्चों की चल रही हैं ऑनलाइन क्लासें, क्योंकि वो स्कूल इनके बंद है तो ऑनलाइन क्लासें चल रही हैं हरिद्वार में, जैसा आप हाल देख ही रहे हो। और सब जगह आजकल बहुत बुरे हाल हो रहे हैं, बारिश की वजह से बहुत बुरे हाल हो रहे हैं सब जगह ना। तो वो मतलब इतनी बारिश भी सही नहीं है ना, तो कहीं भी सुनते हैं ना तो बहुत दुख होता है। हिमाचल में हो चाहे अपने उत्तराखंड में हो, बहुत बहुत बुरे हाल हो रहे हैं। कहीं नदी है, कहीं नाले आ रहे हैं। तो बस खाना खाने के बाद हम सो जाएंगे और फिर थोड़ी देर रेस्ट करके फिर शाम को उठेंगे। और यहाँ पे मैं कपड़े ले आई थी, शाम का पाँच बजे का टाइम होगा और अच्छे से सूख गए थे आज कपड़े। ये है कि मतलब आजकल यही है, दो तीन दिन के कपड़े एक दिन में ही सूख रहे, जब धूप आ रही है थोड़ा सा। धूप भी क्या आ रही है, गर्माहट भी है, तो उसमें भी ये है कि कपड़े सूख ही जाते हैं। और बेडशीट वगैरह मैंने धुली थी तो ये सूख गए हैं कपड़े। और व्लॉग भी लेट जा रहा है क्योंकि ना इसमें एक दिन छोड़ के डालती हूँ तो व्लॉग मेरे पास बने हुए रहते हैं। तो सोच रही हूँ कुछ दिन तक डेल वो रेगुलर डालूँगी, फिर जाके मतलब थोड़ा वो होगा, मतलब टाइम टेबल उस पर आएगा, क्योंकि इतने व्यू भी नहीं आते तो इसलिए मन भी नहीं करता डा, डालने का। और आजकल अकेली हूँ, फर्स्ट टाइम मैं ऐसे रह रही हूँ अकेले, पूरे घर में अकेली हूँ, मतलब बच्चे हैं साथ में बट बिना हस्बैंड के या मम्मी पापा के सोच लो, कभी नहीं रही हूँ अकेले। कभी रही भी हूँ तो जैसे रही हूँ तो मकान मालिक रहते हैं, या फिर ससुराल में रही हूँ तो सास ससुर रहते हैं, बट ऐसे फ़िलहाल फ़र्स्ट टाइम में रह रही हूँ कि घर में अकेले रह रही हूँ। तो <laughs> मैंने सोचा था नहीं रह पाऊँगी, बट चलो रह ही गई हूँ। और इंसान कंडीशन के हिसाब से रहने भी लगता है। और ये सीधे नेक्स्ट डे का है, तो नेक्स्ट डे का रूटीन मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ कि सारा काम मेरा हो जाता है। उसके बाद बच्चों की क्लास जो चलती है ऑनलाइन, उसके बाद मुझे ये बिस्तर दोबारा से ठीक करना पड़ता है। कॉपी, किताब, लैपटॉप सब बच्चे छोड़ के चले जाते हैं।
तो बस आजकल बच्चों के साथ हैट्रिक बनी हुई है। वही है, घर में भी हैं तो काम है और स्कूल भी जाते हैं तो फिर उन्हें लेने छोड़ने जाना है। मतलब इंसान औरत चैन से नहीं रह सकती है, कहने का मतलब ये है। घर में है तो घर में उनकी वो करो, और स्कूल जा रहे हैं तो स्कूल भी लेने छोड़ने जाओ। तो यही है, बस बच्चों के साथ काम लगा है और भगवान करे सबका ये काम लगा रहे, क्योंकि बच्चे होना भी बहुत ज़रूरी है और उनके काम से ही, उनके काम में ही मतलब औरत का दिन निकल जाता है और अच्छा भी लगता है। तो बस दोबारा से बेडशीट झाड़ दूँ, क्योंकि पेंसिल वगैरह शार्पनर वो करते हैं ना, तो उससे ये है कि थोड़ा बहुत कबाड़ा तो रह ही जाता है। और गद्दे के कवर भी लाने, मेरा बेटा बोला था लोग देखेंगे ना मम्मी बोलेंगे क्या इनके गद्दे अलग अलग कलर के हैं। <laughs> तो अलग अलग टाइम लिए हैं, तो ये कलर अलग अलग गद्दे हैं और ये रुई वाले गद्दे हैं। तो बस यहाँ पे बेडशीट बिछा दूँगी। और ये ना मुझे ये गिफ्ट ही मिली थी जब हमारा गृह प्रवेश हुआ था उस टाइम पे गिफ्ट मिली थी ये बेडशीट। तो बस बेडशीट बिछा अच्छी लगती है, ये डार्क कलर का बेड है तो लाइट कलर की बेडशीट इस पर अच्छी लगती है। तो बस बेडशीट बिछा के फिर इसके बाद अपना बस वही है, खाना खाने का काम है। एक एक बजे तक बच्चों की क्लास चलती है, तब तक मेरा खाना बन जाता है। तो चलो इसी के साथ वीडियो एंड करती हूँ। Bye bye.